साथियों, 36 गड़की कॉंग्रेस सरकार, आपको लूटने का कोई मोका नहीं छोड रही, इनोंने तो महादेव के नाम को भी नहीं छोड़ा है दो दिन पहले ही, राइपूर में बहुत बड़ी कारवाई हुई है, रुपयों का बहुत बड़ा धेर मिला है लोग कह रहे हैं, कि ये पैसा सत्ते बाजों का है, जुए का खेल खेलने वालों का है और जो उन्होंने चत्तिजगर के गरीबों को, चत्तिजगर के नवजवानों को उनको लूट करके जमा किया हुआ है लूट के इसी पैसे से, कॉंग्रेस नेता अपने घर भर रहे हैं मिडिया में आ रहा है कि इस पैसे के तार चत्तिजगर के उन तक जा रहे हैं मालू मैंने किस तक जा रहे हैं कहां तक पहुंच रहे हैं चत्तिजगर के लोगों को मालू मैंने कहां तक पहुंच रहे हैं जरा जोर से बताईए कहां तक पहुंच रहे हैं यहां की कॉंग्रेस पार्टी ने यहां की सरकार ने यहां के मुख्यमंत्री ने तुझर की जनता को बताना चाहिए कि दुबई में बैठे इस गोटाले के आरोपियों के साथ उनके क्या समंद है जानना चेक नहीं जानना चाहिए जानना चेक नहीं जानना चाहिए कुछ तो होगा ना आखिर क्यों ये पैसा पकड़े जाने के बाद यहां के मुख्यमंत्री बोखला गए है मैदान में उतर आए है और मैंने तो सुना है कि नेता यहां के दभी जबान में हमार यहां मैसेज पहुचा रहे हैं हम भी देख लेंगे हम भी तुम्हारे यहां कहीं पैसे रखवा दे कर के पुलीज बेच देंगे यह धमकियां किसको दे रहे हो यह किसको डरा रहे हो यह जनता है सब कुछ जानती है मोदी को तो यह कॉंग्रेसी दिन राद गालिया देते हैं हर दिन मैं दो ढाई किलो गालिया खाता हूँ लेकिन यहां के मुख्यमंत्री अब देश की जहां चेसन से आ देश के सुरक्षा बल उनको भी गाली देने लगे हैं इन साथियों पर भी अनाप्षना और आरोप लगा रहे हैं लेकिन मैं 36 गड के अपने भाईयों और बेहनों को कहूंगा यह मोदी है गालियों से डरता नहीं है ब्रस्टा चारियों का हिसाब करने के लिए ही तो आपने मोदी को दिल्ली भेजा है जिनोंने 36 गड के गरीब को लूटा है उस पर कारवाई होके रहेगी उसे पाई पाई का हिसाब लिया जाएगा मेरे परिवार जिनों 36 गड की ब्रस्टा सरकार ने एक के बाद एक गोटा ले करके आपका विश्वास तोड़ा है 36 गड महतारी का अपमान किया है PSC गोटाले और महादेव एप गोटाला तो चर्चा में है ही कॉंग्रेस सरकार के रिपोर्ट कार में गोटालों की कमी नहीं है अगर मैं भी बोलने जाऊंगा हर गोटाली की बनान तो साइज मेरा अगला कार काम लेट हो जाएगा 2000 करोड रुपिय का शराब गोटाला 500 करोड रुपिय का सिमेंट गोटाला याद है ना आपको याद है कि भूल गयो 5000 करोड रुपिय का चावल गोटाला 1300 करोड रुपिय का गोठान गोटाला 700 करो रुपिय का DMF गोटाला 500 करो रुपिय का चावल कस्टम मिलिंग गोटाला सेंकडो करो रुपिय का कोरोना के सेस का गोटाला 36 गड को लूटने का कॉंग्रेस ने कोई भी मोका नहीं छोड़ा है मैं फिर आपको विश्वास दिलाता हूँ राज में भाजपा सरकार बनने के बाद ऐसे गोटालों की सक्ती से जाच की जाएगी आपका पैसा लूटने वालों को जेल बेजा जाएगा